मोधी सरकार के तीसरी कारेकाल का आज पहला आम बजट संसद में वित्तमंत्री निर्मला सीता रमण ने पेश किया वित्तमंत्री के रूप में उनका ये लगातार सात्वा बजट है बजट में अलग-अलग सेक्टरों के लिए कई गोशनाई की गई है जुसमें किसी को राहत तो किसी की जेप पर असर पढ़ने वाला है खास कर आम आदमी को बजट का बेसबरी से इंतजार था उसे उम्मीद थी किस बार उसे बढ़ती महंगाई से थोड़ी राहत मिलेगी और सरकार आम आदमी के लिए कुछ खास लेकर आएगी लेकिन आम आदमी को इस बजट से कुछ खास फायदा नहीं मिला हाँ लेकिन सरकार ने कुछ चीजों के दामों में कटोती जरूर की है तो कुछ के दाम में बढ़ोतरी तो आईये जानते हैं आम आदमी की जेप पर किस चीज का बोज बढ़ा है और किस एलान ने उसे राहत दी है मोधी सरकार ने अपने तीसरे कारिकाल का पहला बजट पेश कर दिया है वित्तमंत्री निर्मला सीता रमण ने इस बजट में कई बड़े एलान किये है बता दे सरकार ने कई चीजों पर कस्टम ड्यूटी घटाई है और इनमें प्रमुक तोर पर कैंसर की दवाईयों को शुल्क मुक्त कर दिया है तो साथ ही मोबाइल फोन्स को लेकर भी एक बड़ी राहत दी गई है भारत में मोबाइल फोन मैनुफाक्चरिंग पिछले कुछ सालू में तेजी से बड़ी है इसलिए भारत में मैनुफाक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने कस्टम ड्यूटी में कटोती का एलान किया है ये कटोती मोबाइल फोन्स और कई दूसरे पार्ट पर भी की गई है इसका इंडस्ट्री पर सकरात्मक प्रभाव पड़ेगा और इससे फोन्स की कीमत भी कम हो सकती है वही इसके अलावा वित्तमंत्री निर्मला सीता रमन ने बड़ा एलान करते हुए कैंसर की दवाएं सस्ती करने का एलान किया है इसके अलावा सरकार ने सुना और चांदी पर कस्टम ड्यूटी कम करके अब 6 प्रतीशत कर दिया है इसके बाद सोना चांदी की कीमते कम हो जाएंगी इसके अलावा लेदर और फुटवेर पर कस्टम ड्यूटी घटाई है वहीं दूसरी ओर टेलिकॉम उपकरण महंगे हो गए है इन पर लगने वाली कस्टम ड्यूटी को 15 प्रतीशत कर दिया गया है सीधे शब्दों में अगर आपको बताएं तो जो चीजे सस्ती हुई हैं उनमें सोना चांदी, इंपोर्टेट जुएलरी, प्लाटिनम पर कस्टम ड्यूटी घटी, कैंसर की दवाएं, मुबाइल चार्जर, मचली का भूजन, चम्डी से बनी वस्तुएं, रसायन पेट्रो क प्लास्टिक से बनी चीजों के दाम भी बजट के बाद बढ़ सकते हैं, सोलर सेल या फिर सोलर मॉड्यूल बनाने के लिए इस्तिमाल होने वाले सोलर ग्लास पर भी टाक्स बढ़ा है, इसका मतलब है कि सोलर सिस्टम लगवाना अब थोड़ा महंगा हो सकता है जाहिर है अंतरिम बजट में सरकार ने गरीब महलाएं युवा और अन्नदाता पर फोकस किया था साथ ही कृशी शेत्र में उत्पादन बढ़ाने पर भी जोड़ दिया गया लेकिन वहीं दूसरी तरफ महंगाई भी तेजी से बढ़ी थी जिसने आम आदमी की जेब पर खासा असर डाला इसलिए जनता को उमीद थी कि ये बजट उनके लिए नई सौगात लेकर आएगा और बढ़ती महंगाई से राहत मिलेगी खेर अब इस बजट पर आम जनता की क्या राय आती है ये देखने वाली बात होगी फिलाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहेए सी न्यूस भारत